हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबको। आप देख रहे हैं S P tube YouTube channel. दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि अगर आपके घर में कोई महिला है और उसका बच्चा पैदा होने वाला है तो आप उसको छह हज़ार का लाभ कैसे दिला सकते हैं। आप अपने घर पे बैठे ही अपने मोबाइल फोन के माध्यम से ऑनलाइन करके आप उस महिला को छह हज़ार रुपये का सरकारी लाभ कैसे दिला सकते हैं, तो आज के वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो चलिए मैं आपको छह हज़ार रुपये कैसे मिलेगा, उसका क्या क्या प्रोसेस है, उस फॉर्म को कैसे भरेंगे, उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ सकती है, तो आज के वीडियो में हम यही बताएंगे, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को देखते हैं और लाइव फॉर्म फिलअप करके मैं आपको दिखा दे रहा हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं आप तक पहुंचे तुरंत। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है P M M V Y dot W C D, ठीक है। यहाँ पे आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि P M M V Y W C D के वेबसाइट पे आप आ चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस वाले लिंक पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। इस वाले लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पे आगे आ जाना है। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि प्रधानमंत्री मैच्योर वंदना योजना के वेबसाइट पे आप आ चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लगभग यहाँ पे चार करोड़ लोगों ने यहाँ पे अपना फॉर्म इनरोल किया हुआ है, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि पेड अमाउंट यहाँ पे आपको लगभग three point four four crore के आसपास यहाँ पे लोगों को बेनिफिशरी का आपको लाभ मिल चुका है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है कि सबसे पहले यहाँ पे आपको यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सिटीजन लॉगिन का ऑप्शन दिया हुआ है, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे फ़ोन नंबर पूछा जा रहा है, यानी मोबाइल नंबर पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर भर के वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी आ जाएगा। ओ टी पी डाल के आपको वेरीफाई पे क्लिक कर देना है, ठीक है। दोस्तों इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका नाम पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप अपना यहाँ पे देख सकते हैं कि नाम भर देंगे, ठीक है। जो भी आपका नाम हो यहाँ पे आप भर दीजिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेलेक्ट स्टेट पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आप जिस भी स्टेट से हैं वो स्टेट अपना यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपका स्टेट हो आप यहाँ पे अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको सेलेक्ट डिस्ट्रिक्ट बोल रहा है, तो यहाँ पे आप अपना जिला सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आपका जिला है वो आप यहाँ पे अपना जिला सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे आप एरिया पूछा जा रहा है, तो आप रूरल है अर्बन है, यानी आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तो आप रूरल करेंगे, अगर आप शहर से हैं तो आप अर्बन सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको अपना ब्लॉक सेलेक्ट करना है, ठीक है। मतलब आपका ब्लॉक कौन सा है, ठीक है, विकास खंड आपका कौन सा पड़ता है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको अपना यहाँ पे विलेज सेलेक्ट करना है। जो भी आपका ग्राम सभा है, गांव का नाम है, वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है अपना ग्राम पंचायत, ठीक है। अपने हिसाब से जो आपका ग्राम सभा है, जिस गांव के आप निवासी है, वो यहाँ पे आप अपना सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है।
और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिलेशनशिप विथ बेनिफिशरी, मतलब बेनिफिशरी से आपका क्या रिलेशन है वो यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फादर है, फादर इन लॉ है, mother, mother in law, other, self, आप यहाँ पे जो भी ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना चाहते हैं कर सकते हैं, आप सेल्फ भी सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्रिएट अकाउंट पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे सारा कुछ भरने के बाद आपको क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो जैसे ही दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं your account has been created successful, please log in again, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर भर के आपको फिर से लॉगिन हो जाना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे लॉगिन होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको थ्री लाइंस दिए हुए हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं थ्री लाइंस दिए हुए हैं, इस वाले लाइन पे आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेटा एंट्री का ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे डेटा एंट्री का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे यहाँ पे बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन होके आपके डेस्कटॉप पे आ जाएगा और यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से आपको फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको बारी बारी से सारा डिटेल्स भर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको पर्सनल प्रोफाइल भरना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, तो नहीं है तो आपको नो पे क्लिक करना है, यस पे अगर है तो यस पे क्लिक करेंगे। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको नो पे क्लिक कर लेना है,
नो पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्लाइंग फॉर, यहाँ पे फर्स्ट चाइल्ड एंड यहाँ पे सेकंड गर्ल चाइल्ड का ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका फर्स्ट चाइल्ड पे आपको जो लाभ मिला है वो ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपको सेकंड गर्ल चाइल्ड का ऑप्शन यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, तभी आपको छः हज़ार रुपये आपको मिलेगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सेकंड गर्ल चाइल्ड पे क्लिक कर लेना है, ठीक है।
दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि नंबर ऑफ लाइविंग चिल्ड्रेन, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप सेकंड गर्ल चाइल्ड का फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो उम्मीद है कि आपका पहला बच्चा होगा, तो यहाँ पे आपको दूसरे वाले ऑप्शन पे टिक कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बेनिफिशरी का आधार मांगा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आधार है तो यस करेंगे, अन्यथा नो करेंगे, ठीक है। आपको आधार नंबर देना अनिवार्य है दोस्तों। तो यहाँ पे आप अपने आधार पे यस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे यस पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका नाम पूछा जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आप अपना नाम भर देंगे जो आपके आधार कार्ड में है, ठीक है। यहाँ पे आप अपना आधार नंबर भर देंगे, डेट ऑफ बर्थ भर देंगे। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका जैसे ही डेट ऑफ बर्थ भरेंगे तो यहाँ पे आपका एज आ जाएगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको कैटेगरी नाम सेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कैटेगरी नेम में आपका अदर से एस सी एस टी आपका जो भी है, तो दोस्तों यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे सेलेक्ट है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर बिलोंग टू, मतलब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि ये फ़ोन नंबर जो है वो किसके पास रहता है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑप्शन पे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिया हुआ है, सेल्फ, हस्बैंड, मदर, फादर, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना सेलेक्ट कर लेना है जिसके पास भी फ़ोन रहता है। तो यहाँ पे आप अपना सेल्फ सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको ऑप्शन दे दिया हुआ है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है डॉक्यूमेंट पे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको एक कोई भी डॉक्यूमेंट देना होगा, ठीक है। दोस्तों आप सभी का ई श्रम कार्ड तो बना ही होगा, तो इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है ई श्रम कार्ड को, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ई श्रम कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ आपको आपको आइडेंटिटी नंबर दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे आप अपना आइडेंटिटी नंबर भर देंगे, यानी ई श्रम कार्ड नंबर यहाँ पे आपको भर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको फाइल अपलोड कर देना है, ठीक है। जो आपका ई श्रम कार्ड है यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं M C T S R C H I D, यानी आपको यहाँ पे दोस्तों अगर आपका आंगनबाड़ी का जो पेपर मिला हुआ है, जो बच्चा आपका हुआ है, तो उसका आंगनबाड़ी में जाके यहाँ पे आपको नंबर भर देना है प्राप्त करके, ठीक है। यहाँ पे उसका नंबर भर देना है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे कार्ड रजिस्ट्रेशन डेट भरना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको यहाँ पे डेट भी भर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे ए एन सी डेट आपको यहाँ पे भर देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे पूछा जाए नंबर ऑफ चिल्ड्रन प्रेगनेंसी का यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, तो यहाँ पे आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड जो भी है यहाँ पे आप अपने हिसाब से भर लेंगे, ठीक है। मतलब आपका बच्चे का जन्म यहाँ पे कहाँ हुआ है वो भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। Government hospital, private hospital, home, यहाँ पे आपको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे भर लेना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो बच्चा है उसका यहाँ पे नेम और नेम दे देना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपसे परमानेंट एड्रेस पूछा जा रहा है, ठीक है। अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप रूरल से हैं, ठीक है, यानी ग्रामीण से हैं, तो दोस्तों यहाँ पे आपको अपना एड्रेस भर देना है। यहाँ पे आपका स्टेट सेलेक्ट है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट है, आपका ब्लॉक भी सेलेक्ट है और विलेज भी आपका सेलेक्ट है, ठीक है। यहाँ पे बस आपको पिन कोड भरना है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका आंगनबाड़ी किस क्षेत्र में आता है, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है और आप अपने आंगनबाड़ी की क्षेत्र यहाँ पे आपको भर देना है, ठीक है। जो भी आपका क्षेत्र आता हो ये यहाँ पे आप कोई भी सिलेक्ट कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। जो भी आपका आता हो ये सिलेक्ट कर लेंगे आप अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपसे यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन दिया है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा, ठीक है। और आप अपने आंगनबाड़ी के द्वारा आप अपने छः हज़ार रुपये को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों इस तरह से आप अपने सेकंड बच्चे पे सरकारी छः हज़ार का फंड प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं आसानी से। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों हमें दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।